Hi guys, तो आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि गाइस आज यहाँ पर हम एक ऐसा प्रॉब्लम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। मतलब गाइस ये लोग प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा लोगों के सामने आ रहे हैं। अब गाइस ये प्रॉब्लम आने के पीछे का रीज़न क्या है और गाइस हम इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं वो हम इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं। अभी आप देख सकते हो हमारे whatsapp पे लिखा आ रहा है you need the official WhatsApp to use this account. And guys ये ऐसा क्यों आ रहा है उसके बारे में हम यहाँ पर आप लोगों को पहले डिटेल में बता देते हैं। तो using an app other than the official WhatsApp has privacy and security risk, use WhatsApp to register or log back in। अब गाइस ये आ किन के पास रहा है, जो यहाँ पर या तो gb whatsapp को यूज़ करते थे या fm whatsapp को, you yo whatsapp, मतलब मल्टीपल जो अनऑफिशियल whatsapp थे उनको जिसने यूज़ किया है उनके पास ये मैसेज आया है you need the official WhatsApp you to use this account. अब गाइस यहाँ पर मेरे पास एक मैसेज आया तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर क्या मैसेज मेरे पास आया। मेरे पास आया प्रोटेक्ट your account. कल रात की बात है जब मेरे पास ये मैसेज आया तो यहाँ पर मैं काफ़ी ज़्यादा डरा, लेकिन यहाँ पर जब मैंने थोड़ा सा यहाँ पर इसको देखा, मैंने इसको रीड किया, this app you are using have my privacy security risk. अब गाइस मेरे पास क्यों आया, क्योंकि भाई देखो मैं gb whatsapp use करता हूँ। अब मैं gb whatsapp use करता हूँ तो इसलिए यहाँ पर ये मैसेज मेरे पास आया, मुझे ऑलरेडी वार्न कर दिया गया कि देखो अगर आप यहाँ पर इस whatsapp को लॉन्ग टर्म यूज़ करते हो तो यहाँ पर आपके सामने प्रॉब्लम आ सकती है। और कई बार ऐसा हुआ है कि हमने नंबर्स को ब्लॉक होते हुए देखा है, फिर उन पे whatsapp ही चलना बंद हो जाता है। इन केस यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, देखिए अगर आपके सामने ये वाली प्रॉब्लम है तो आप लोगों को सीधा प्ले स्टोर पे जाना है और अपना official whatsapp जो whatsapp होता है, whatsapp बिजनेस या whatsapp मैसेंजर, उसको डाउनलोड करो, उससे अकाउंट बनाओ और वो whatsapp को यूज़ करो तो आपका अकाउंट चलेगा। अब ये अगर प्रॉब्लम आपके सामने आई है gb whatsapp चलाने वालों के सामने, प्रोटेक्ट your account, भाई देखो मैं एक ही चीज़ सजेस्ट करूँगा, आपके नंबर पे whatsapp ब्लॉक होने से पहले आप अपना gb whatsapp भाई अनइंस्टॉल करो और यहाँ पर ऑफिशियली whatsapp को डाउनलोड करो। मैं भी आज इस चीज़ को करने वाला हूँ क्योंकि यार मेरा बैकअप बहुत ज़्यादा था। अब देखो वो सारी प्रॉब्लम तो मैं झेल लूँगा, बट अगर मेरा ऑफिशियली नंबर से मेरा जो ब्लॉक हो गया भाई वो प्रॉब्लम दे सकते हैं। तो इन केस यहाँ पर मैं अपने अकाउंट को सिक्योर करना चाहता हूँ और मैं यहाँ पर अब ऑफिशियली whatsapp यूज़ करूँगा क्योंकि देखो उनमें रिस्क भी बहुत ज़्यादा है, डेटा इधर का उधर हो सकता है। तो अभी फाइनली यार मैं अपने अकाउंट को भी सिक्योर करने वाला हूँ और आपसे भी यही गुजारिश है कि भाई ऑफिशियली whatsapp यूज़ कर सकते हो। बाकी देखो ये whatsapp वालों का फंडा है कि वो नहीं चाहते कि, क्योंकि आज के टाइम में बहुत सारे लोग अलग अलग whatsapp को यूज़ कर रहे हैं, इस चक्कर में यहाँ पर उन्हें ये कदम उठाना पड़ रहा है। I hope video आपको समझ आई होगी, पसंद आई होगी, लाइक ज़रूर कर दिए। मिलते हैं वीडियो के साथ, तब तक के लिए wish you all the best.